इटावा में पहली बार राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़ी समूह की महिलाओं ने स्ट्रॉबेरी खेती की शुरुआत की है। स्ट्रॉबेरी भारत की बागवानी में एक नया फल है। इसे अपनाकर महिलाएं अच्छी कमाई कर सकती हैं। स्ट्रॉबेरी की रोपाई सितंबर से नवंबर के मध्य में की जाती है। इस खेती से महिलाओं को स्वास्थ्य पोषण के साथ साथ आर्थिक उन्नयन होगा। उपायुक्त बृजमोहन अंबेड ने कहा कि विकास खण्ड जसवन्त नगर के ग्राम नगला भीखन में समूह की महिलाएं स्ट्रॉबेरी की खेती पर नवाचार कर रही हैं। उन्होंने कहा कि जब महिलाएं आर्थिक रूप से स्वावलंबी होंगी तो परिवार और समाज भी सशक्त होगा। ग्रामीण क्षेत्र में गरीबी उन्मूलन एवं आर्थिक सशक्तिकरण से महिलाएं सशक्त हो रही हैं। इन्हें विभिन्न आर्थिक गतिविधियों से जोड़ा जा रहा है।
पारंपरिक तरीके से यहाँ पे जो खेती होती थी, कृषि होती थी, उससे हट करके इनको कुछ कराएं। हमने इस के अंतर्गत ऑफ सीजन वेजिटेबल्स की खेती सफलतापूर्वक इंट्रोड्यूस कराई और जो आज काफ़ी दीदियों के द्वारा यहाँ पे की जा रही है। ठीक इसी क्रम में हमने तीन फसलों को मुख्यालय से लखनऊ से हमको निर्देश मिले कि इनको इंट्रोड्यूस कराया जाए, जिसमें स्ट्रॉबेरी थी, थाई अमरूद था और रेड ये पपीता था। इसके अंतर्गत हमने तीनों ही फसलों को अलग अलग विकास खंडों में इंट्रोड्यूस कराया है, लेकिन स्ट्रॉबेरी की खेती के लिए हमको ऐसे किसान, कृषक या दीदी चाहिए थी जो इनोवेटिव हो, जो नए आइडियाज़ को स्वीकार कर ले। और ये हमारे गांव नगला भीकन विकास खंड जसवंत नगर में मंत्रवती हैं, जो पहले से ही इस तरह की अभिनव खेती करती आई है। उनके माध्यम से इस खेती को हमने इस गांव में इंट्रोड्यूस किया है।
पिताजी भी अच्छे किसान हैं, मैं भी शुरू से खेती करती हूँ, इस वजह से इन लोगों ने हमको चुना कि ये अच्छा कर सकती हैं। सर, मैंने ये सोच के किया है कि हमको अच्छा इससे लाभ मिलेगा और और हमको मतलब हमारे देखा दूनी हमारी और भी महिलाएं मतलब इसको आगे कर सकती है अगर अच्छा हुआ तो, और इससे बढ़िया हम अपना महिलाएं परिवार चला सकती हैं।